जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों, मैं अनुज चौधरी एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं ड्रीमर्स एकेडमी के ऑनलाइन पोर्टल पर। और समय की जो सुई है वो धीरे धीरे आगे बढ़ती चली जा रही है और धीरे धीरे आपके ई Counselling के जो राउंड्स हैं वो खत्म होते चले जा रहे हैं और बहुत सारे बच्चों की जो उम्मीदें हैं वो कुछ की बच्चे ऐसे हैं जिनको एडमिशन मिल भी रहा है और बहुत सारे बच्चों की उम्मीदें अब डाउन होती जा रही हैं ई Counselling को लेके। तो उन उम्मीदों को बनाए रखने के लिए ही मैं ये सेशन लेके आया हूं। बहुत सारी बातों पर मुझे बात करनी है। सबसे पहले तो मैं बात करूंगा कि ई Counselling में कब ये खत्म होने वाला है, कितनी सीट अप्रोक्सीमेट बच जाएंगी और फोर्थ आपका जो राउंड है उसके खत्म होने के बाद में जो राउंड आपके स्टार्ट होने वाले हैं, क्योंकि पिछले साल तो आपके चार ही राउंड हुए थे, इस बार उन्होंने आठ बोल रखे हैं, तो उनका रियल मतलब क्या है। देखो, ई Counselling वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ई Counselling जो राउंड थर्ड है, ठीक है, जिसका जो डेट हम बच चुकी है, राउंड थर्ड का जो भैया रिजल्ट है वो आपका 30 तारीख को शाम को 5 बजे तक आ जाएगा। मेरे कहने का मतलब है कि ई Counselling राउंड थर्ड का जो रिजल्ट है वो कल शाम 5 बजे तक आ जाएगा। आपको 2 तारीख तक का समय है, आप अच्छे से जो भी स्कूल को रिकंसिडर, मैं तो कहूंगा कि अगर राउंड थर्ड में आपको स्कूल मिल रहा है और आपके मार्क्स थोड़े बहुत कम हैं तो अब आप रिकंसीडर ना करें, अब आप एक्सेप्ट करिए और अपनी पढ़ाई को स्टार्ट करिए, ठीक है। जिनके बहुत अच्छे मार्क्स हैं वो लगातार रिकंसीडर कर रहे हैं, वो उनकी मर्जी है, वो कर सकते हैं। दूसरी बात है कि राउंड फोर कब स्टार्ट होने वाला है। दस मई, 10 जून को आपका राउंड थ्री पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। और एनटीए की वेबसाइट अब बहुत अच्छे तरीके से काम कर रही है, इसमें किसी भी तरीके की कोई भी देरी नहीं हो रही है, कोई गलती नहीं आ रही है। और राउंड फोर आपका 12 तारीख की शाम को, या हो सकता है कि 13 तारीख। मैंने पहले भी आपको बताया था कि एक राउंड खत्म होने से दूसरे राउंड शुरू होने में दो से तीन दिन का समय लगेगा। अब उसमें बात आती है कि सर ई Counselling थर्ड खत्म होने से बाद में जो फोर्थ राउंड में जाने वाले हैं उनमें कितनी सीटें बचेंगी। लगभग लगभग 3000 सीटें थी आपकी, ठीक है। न्यू Sainik School की मैं अभी बात नहीं कर रहा हूं, क्लियर। आपकी फर्स्ट राउंड में लगभग 1500 आधी सीटें जो थी वो फर्स्ट राउंड में ही कंप्लीट हो गई। उसके बाद फिर आपकी सेकंड राउंड में 500-600 सीटें भरी और राउंड थर्ड में भी आपकी जो सीटें भरी जाएंगी वो देख लेना 300-400 सीटें आपकी भर जाएंगी। उनतीस सौ छियासठ टोटल सीटें थी। राउंड फोर के लिए या फिर राउंड थ्री के बाद में, चाहे चार राउंड हो किसी स्कूल में या पांच हो या छह हो, मैं तो कह रहा हूं आठ हो जाए, ठीक है। आपके टोटल जो उनतीस सौ छियासठ सीटों में से 2966 सीट्स में से जितनी सीटें बचेंगी वो अप्रोक्सीमेट 500 से 600 सीटें बचेंगी बस। टोटल आपकी लगभग 3000 सीटें थी। राउंड वन, राउंड टू और राउंड थ्री को मिला के जो भरने के बाद जो राउंड फोर्थ में सीटें बचेंगी ऑल ओवर इंडिया के 33 Sainik School में, वो हद से हद 500 से ज्यादा से ज्यादा 500 या 600 सीट, मैक्सिमम 600 जाएंगी, इतनी सीटें बचेंगी, उससे ज्यादा नहीं बचने वाली। लेकिन एक नई समस्या जो शुरू होने वाली ये है कि सर राउंड थ्री जब खत्म हो जाएगा और जब राउंड फोर शुरू होगा तो बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे, बहुत सारे क्या मैक्सिमम होंगे जो राउंड फोर के लिए अपने 10 सैनिक स्कूल्स को चूज करेंगे।
और उनमें से राउंड फोर में उन्हें देखने को यह भी मिलेगा, राउंड फोर का जब रिजल्ट आएगा कि कुछ स्कूल ऐसे होंगे, क्योंकि पिछले साल भी ऐसा हुआ था, जिनकी किसी पर्टिकुलर कैटेगरी की सीट्स तीसरे राउंड में पूरी कंप्लीट हो जाएंगी, यानी कि उस कैटेगरी का उस स्कूल में राउंड फोर के बाद में चाहे आठ राउंड हो या आठ सौ राउंड हो, उस कैटेगरी का उस स्कूल में एक भी सीट का थर्ड राउंड के बाद एडमिशन नहीं होगा। सेकंड राउंड में ये चीज देखने को नहीं मिली थी, बट फोर्थ राउंड में ये चीज देखने को जरूर मिलेगी। क्लियर? तो थर्ड राउंड आपका क्या है? थर्ड राउंड का रिजल्ट आ जाएगा। देखो भैया कल शाम पांच बजे तक, दो तारीख तक का आपको समय मिलेगा एक्सेप्ट और रिकंसीडर करने का, और दस जून को आपका पूरी तरीके से राउंड थर्ड खत्म हो जाएगा। राउंड फोर आपका बारह तेरह मैक्स टू मैक्स गया तो हद से हद चौदह जून तक खींचेगा, अदरवाइज वो बारह तेरह तारीख में बारह को स्टार्ट हो जाएगा राउंड फोर्थ। और राउंड फोर में जितने बच्चे भी जाने वाले हैं उन सभी के लिए ऑल the best. Ninth वालों के लिए सिर्फ और सिर्फ sainik school का मौका है। अगली साल देखो उनके लिए न्यू sainik school में भी सीट्स खुलेंगी। इस साल जिन बच्चों को अच्छा रेप्यूटेड न्यू sainik school मिल रहा मिल रहा है आप उसमें एडमिशन ले सकते हैं। अब बात आती है कि सर अभी भी बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो उम्मीद में बैठे हैं कि सर हम एट राउंड तक का वेट करेंगे और उसमें एडमिशन लेंगे। देखो मेरी बात सुनो, मैं यहां पे दो डेट ऑफ बर्थ लिख रहा हूं। एक लिख रहा हूं एक अप्रैल दो हज़ार तेरह से लेके इकतीस मार्च दो हज़ार पंद्रह, और एक डेट ऑफ बर्थ लिखी है मैंने एक अप्रैल दो हज़ार दस से लेकर इकतीस मार्च दो हज़ार बारह। क्लियर है? आपके मार्क्स राउंड टू की कट ऑफ से बोल देता हूं मैं, राउंड थ्री की कट ऑफ तो अभी नहीं आई है। आपके जो मार्क्स हैं अगर वो चालीस पचास नंबर कम है तो आप इतना इंतजार में अपना टाइम वेस्ट मत करिए। आपकी अगर date of birth class sixth के लिए अगर एक अप्रैल दो हज़ार तेरह से इकतीस मार्च दो हज़ार पंद्रह के बीच है और नाइन्थ के लिए इसके बीच है, तो आपके पास अभी एक और मौका है दो हज़ार पच्चीस के लिए राष्ट्रीय military school और sainik school का पेपर देने के लिए। आप उसकी तैयारी को स्टार्ट कर दीजिए। पहली बार की तरह ऐसा ना हो कि हमें दो तीन महीने ही स्टार्ट हुए थे। ड्रीमर्स एकेडमी आपके लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही मोड में अवेलेबल है। आप ऑनलाइन बैच परचेस कर सकते हैं। किसी भी तरीके की कोई क्वेरी है, स्क्रीन पर जो नंबर दिया है वो आप वहां पर कॉल कर सकते हैं, आप वहां से पूछ सकते हैं। आपको ऑनलाइन बैच से जिस तरीके का जो भी आपको कोई भी क्वेरी अगर पूछनी है, daily Monday to Friday regular classes चलती हैं। एवरी सैटरडे वीकली टेस्ट होता है, वो टेस्ट हम अपने एप्लीकेशन पे या गूगल फॉर्म पे कराते हैं और मंडे दोपहर बारह बजे तक बच्चों के पेरेंट्स के पास उनके जो भी उनका रिजल्ट था वो बच्चों के पास पहुंच जाता है। डाउट सेशन वगैरह सारे के सारे हैं, सारी classes recorded plus online mode में होती हैं। जो भी आपकी क्वेरी है वो आप पूछ सकते हैं और जो भी बच्चे फोर्थ राउंड में जा रहे हैं उन सभी के लिए पूरी ड्रीमर्स टीम की तरफ से ऑल the best. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद, thank you, take care.